आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Plastids present in flowers and fruit are called. तो वो प्लास्टिड जो फ्लावर्स में होते हैं और फ्रूट में होते हैं उनको हम क्या कहते हैं? अगर हम बात करें प्लास्टिड्स की तो प्लास्टिड्स को एक टाइटल मिला है, उनको हम कहते हैं किचन हाउस। किसका? Kitchen house of plant cell. तो प्लांट की बॉडी में जो फूड बनता है वो फूड कहाँ बनता है? इस ऑर्गेनेल में, प्लास्टिड। ये प्लास्टिड दो टाइप्स के हो सकते हैं, एक होते हैं ल्यूकोप्लास्ट। ल्यूकोप्लास्ट जो होते हैं ये कलरलेस होते हैं, यानी कि ये प्लांट के उस पार्ट में प्रेजेंट होंगे जहाँ पे स्टोरेज होती है। किसकी स्टोरेज होती है? फूड की। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम कार्बोहाइड्रेट की स्टोरेज करना चाहते हैं तो कार्बोहाइड्रेट की स्टोरेज किस में होती है? पोटैटो के अंदर। तो पोटैटो जो है मॉडिफाइड पार्ट है जो क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट की स्टोरेज, और वो एक ल्यूकोप्लास्ट है। सेकंड नंबर पे अगर हम देखें तो यहाँ आता है क्रोमोप्लास्ट। तो सेकंड टाइप का प्लास्टिड है क्रोमोप्लास्ट। नाम से ही पता लग रहा है क्रोमा, क्रोमा का मतलब होता है कलर, यानी कि ये प्लांट के उस पार्ट में प्रेजेंट होगा जहां पे पिगमेंट्स को स्टोर किया जाता है। पिगमेंट्स की वजह से ही कलर आता है। ये पिगमेंट्स जो हैं वो अलग-अलग स्ट्रक्चर्स में प्रेजेंट हो सकते हैं, जैसे फ्रूट्स जो होते हैं कलरफुल होते हैं, फ्लावर्स भी कलरफुल होते हैं, तो इनमें पिगमेंट्स मिल जाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर प्लांट के ग्रीन कलर की बात की जाए तो उसके लिए जो प्लास्टिड होगा उसको हम कहेंगे क्लोरोप्लास्ट। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? क्रोमोप्लास्ट। तो जो प्लास्टिड जो है फ्लावर्स और फ्रूट में प्रेजेंट होता है उसको हम क्या कहते हैं? क्रोमोप्लास्ट। तो करेक्ट आंसर है क्रोमोप्लास्ट।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।